सावन के चौधे सोमवार पर उज्जयन में भगबार महाकाल ने चार अलग-अलग रूपों में भक्तो को दर्शन दिये जिसे शरधालों का मन मोह लिया महाकाल की इस अधवित्य सवारी में हार एक वरूप ने भक्तों के दिलों में विशेश सिस्थान बना लिया इस बार महाकाल ने पालकी में चंद्र मोलिश्वर हाती और मन महेश बैलगाडी में गरूर पर शिवतानड़ और बैलगाडी में नंदी पर उभा महेश के रूप में दर्शन दिये यह सवारी उच्चैन के पारंपरिक मार्ग से होते हुए रामघाट पहुंची जहां मार्श शिप्रा के पवित्र जल से भगवान महाकाल का अभिशेख किया गया और विधिवत पूजा अर्चिना की गए महाकालेश्वर मंदिर के मुख्य द्वार पर सशिष्टर जवानों ने पालकी में विराजित भगवार महाकाल को सलामी दी भग्तों ने पूरी सवारी मार्ग पर फूलों की बरसात कर भगवान का स्वागत किया और कई अस्थानों पर महाकाल की आर्दिवारी सवारी के दोरान सीधी से आए जन जातिय कलाकारों ने अपने लोग नित्य घसिया बाजा की अध्भूत प्रसुती दी जिसने दर्शकों को मंत्र मुक्त कर दिया ये कलाकार पारमपरिक वेश भूसा में गुदुम बाजा, डफली, शेहनाई, टिम की मांदर और घुनगुना जैसे बाद यंत्रों पर अपनी कला का प्रदशन कर रहे थे भगवान महाकाल की एक छलक पाने के लिए भक्तों का सैलाव उमर पड़ा और शर्थालों की भक्ती और उत्सा ने पूरे उज्जैन को भक्ती के रंग में रंग दिया राजधानी भोपायल के थाना गोविनपुरा छेतर में स्तित्र रचना टावर में कुछ दिल पहले एक शराब व्यापारी की एक घर पर दो बदमाशों ने एक गट्टा दिखा कर 12 लाग की लूट की थी पुलिस मौके पर पहुँच का सिसी टीवी फुटेज की जांच की जिससे घटना के पुस्टिवी बरिष्ट अधिकारियों को सुचित करने के बाद एक टीम गठी ती गई पुलिस और क्राइम ब्रांच की सयुक्त टीम ने इस मामने में बड़ी सफलता हासिल की है और आर पुरूश और एक महिला ने इस घटना को अंजाम दिया था इन बदमाशों की दोस्ती मुलताई जीला बैतूल के जेड में हुई थी